सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे परिमेटेरिया पर, जो एक इंटरप्रेटेशन का लीगल मेकजिम है, या आप इसे एक इंटरप्रेटेशन का रूल भी कर सकते हैं, परिमेटेरिया से ताथ पर इसकार्थ होता है साम में विफेवस्त, मतलब समान वस्तु हैं, आप उदःण के तौर पहीत समझ सकते हैं जैसे कि दो अधिनियमों में अगर दो अधिनियम या दो अधिनियम के अधहरा हैं दोनों का उद्ध्यस या सबजेक्ट एक विश्यवस्थु है तो उसका निरवचन करते समय दोनों का अर्ठानमैन एक समान किया जाएगा देखा होगा कि आपके ट्रांसफर प्रापर्टी एक्ट का सेक्षन तीन अचल संपत्ती के बारे में उसकी परिभाता को देख्ट करता है और उसके पहले का आया हुआ एक जन्रल जन्रल क्लाज एक्ट 1897 का सेक्षन टू सबक्लाज 26 में भी अचल संपत्ती की परिभाता दी परिभाता को देखा जाता है तो यह क्या हुए दोस्तों यह दोनों साम में विश्यवस्तु हुए इनका निरुचन करते समय एक दुसरे का सहरा लिया जाएगा और दोनों का समान निर्वचन किया जाएग इसी को परिमिटेरिया कहते है कि जब दो अधियओं के जो विशेवस्तु हुम निरयवचन करते हैंיפius परिमिटेरिया मल लब समान विशेवस्तु के माध्यम से और निरयवचन की आ इसका तात पर यह निकलता है दोस्तों जब किसी विधाई का दोरा किसी अधियम का निर्मार किया जाता है तो वह अपनी अभिव्यक्ती का अभिव्यक्ती ब्यक्त करता है अधियम के माध्यम से तो कहा गया है किसी अधिनियम में प्रियोग की गई अभिव्यक्ती का अर्थ निर्धारित करते समय समान विशयवस्तु से संबंधित पुर्व के किसी कानून में प्रियोग की गई किसी वितिष्ट अभिव्यक्ती से निर्धेश्या शंकेत लिया जा सकता है जैसे कि कोई दोस्तों अधिनियम 2020 में आया है और वह ऐसी चीज़ के बारे में प्रावधान करता है जिसके बारे में प्रावधान पुराने किसी अधिनियम में दिया गया है तो जब नए वाले अधिनियम का निर्वचन किया जाएगा तो पुराने वाले अधिनियम का सहारा लिया जा सकेगा, सहारा लिया जाएगा, ऐसा यह अधिनियम बतलाता है, अब आके आते हैं दोस्तों, मैक्सवेल, मैक्सवेल एक महान फिलासपर है, उन्होंने अपनी बुक इंटरप्रेटेसर आप इस्टेटूट्स में कहा है, कि जहां साम्य विसेवस्तु के विभिन उनका कई ये कहना है, कि जहां पर एक ही विसेवस्तु है और उन पर दो अलग अलग कानौन बनाए गए है, और उन्हें अलग समय में पारित की आ गया है, इक्जामपल के पर जैसे कि कोई 1920 में पारित हुआ है, कोई 2010 में पारित हुआ है, और तो आगे वो कहते हैं, चाहे समाप TCP το हो चुके हूं चाहे वें समान रखते हों चाहे 2010 सा माप्त हो चुका हो चाहे 2020 से संबंध हम मगर जब उनका का इंटर्पड़ेसन किया जाएगा तो दोनों का अर्थ समान निकाला जाएगा आप ऐसे भी समझ सकते हैं दोस्तों जैसे कि आपने देखा कांट्रेक्ट अधिनियम की दारा 11 कॉंपिटेंट सच्छम पच्छकार के बारे में बतलाती है लेकिन जब उसका इंटर्पर्टेशन किया जाएगा कि हुई इस कॉंपिटेंट तो भारती वयस्कता अधिनियम 1872 म कैसे to सक्षन तीन में से यह निकाला जाता है कोंव्यक्ति वयस्क क्या और दोनों का जो उद्येश्य है वही है कि दोनों सच्छम पच्छकार के बारे में बतलाती है अगर अतवर दोनों का जो विशय वस्तु है वह समान है सामने है इनका निरोचन किया जाएगा तो परीम उच्चतम नियाले द्वारा निर्धारित किया गया कि भारती साथ चद्रियम एक सव बहत्तर का सेक्षन 4 और भश्टा चारनी नारद्रियम उन्नी सो सेटालिस का सेक्षन 4 दोनों की विशवस्त शमान है अता दोनों का निरवचन करते समय एक दुसरे का सहरा लिया जाएगा और दोनों का निर्वचन समान रूप से किया जाएगा इसके बाद हम देखेंगे दोस्तों एक केस है आथाम स्टेट वर्थेज़ पी बंदुआ AIR 1969 AFC यह उच्चतम नियाले द्वारा निर्धारित किया गया वाद है इसमें कहा गया कि आयकर अधियम 1922 और असमक्रिस्य आयकर अधियम 1939 साम्मे विसेवस्तु होने के कारण इंटर्प्रेटेशन साम्मे विसेवस्तु के आधार पर किया जाएगा जैसा कि आप समझ सकते हैं दोस्तों कि पैरिमेटरिया कातात पर यही निकलता है कि जब विसेवस्तु समान हो और उसपे दो अधियम बनाये गए हो तो निर्वचन करते समय दोनों का अर्थ समान निकाला जाएगा इसके बाद आते हैं दोस्तों मगले केस पर जो है सोनिया भाटिया वर्षे उत्तरप्रदिस यह AIR 1981 का है यह उचतम नियाले द्वारा निर्धारित किया गया है जिसमें सीमा अधिरोपड अधियम 1973 की सेक्षन 5 सब क्लास 6 में परियाप्त प्रतिफल के बारे में बतलाया गया है और आयकर अधिनियम 1961, सेक्षन 16, सब क्लास 3 में भी परियाप्त प्रतिफल के बारे में बतला आ गया है इसमें उच्छतम न्याले द्वारा निर्धारित किया गया दोनों का उद्धियश एक है और अतह दोनों साम में विशय वस्तु है अतहिन का निर्वचन करते समय समान निर्वचन किया जाएगा इसके बारे में हम आगे केश में बात करेंगे दोस्तों सार सिल्क लिम्टेड वर्थेज कपड़ा समित AIR 9089-80 इसमें उच्छतम न्याले द्वारा अभी निर्धारित किया गया की मतलब दोनों एक ही विशय पर बनाई गई विधिया है आप इसमें बहुत अच्छा समझ सकते हैं दोस्तों क्योंकि यह दोनों जो अधिनियम हैं यह कपड़े पर बनाएगे थी मतलब कपड़े के उद्योग को कैसे सहायता प्रदान किया और उसके व्यापार को कैसे बढ़ा जाए अताहं इन दोनों का विशय वस्तु सामने हैं निसे पर इक ही विषय व्शय वस्तु पर यह सब्सक्राइब कोई वि créd estás certainty इंद्धियोग और अगर दोनों का विशेवस्तु पर तो जब उन दोनों का निर्वचन किए गया है और बिम्न भीन सब्सक्राई पारित किए गए तो उनका जब निर्वचन किया जाएगा तो उन दोनों का अर्थ समान निकाला जाएगा थेंक्यू दोस्तों